हमारे पुराने साथी स्वरगिय सर्दार जश्मिंदर स्क्रीजी जिन्होंने अपने बच्च्पन से लेकर के आखरी समय तक इंडियन नैशनल लोगतल पालिटी को मजबूत करने का काम किया जिन्होंने हमेशना चौदरी देविलाल की नीतियों को आगे बढ़ा है लेकिन पिछले जिनों में कुछ इस किसम के आलात बने कुछ हमारे साथी विचलित हो गए थे और उन्हें जिन लोगों ने उनमें ब्रह्म पैदा किया उसका नाम तो नहीं रहना चाओंगा लेकिन आप अच्छी तरह से समझते होंगे कि वो कोण व्यक्ति है जो आज भी इस प्रियास में लगा रहता है कि कोई भी हमारा साथ थी क्योंकि वो हमारे साथ बहुत लंबे समय से थार वो पार्टी छोड़कर की कांग्रेस में चलाई है विशेश रूप से कगन संदो जी जो है जो सिर्फ थोड़े से समय के लिए हमें छोड़कर की हमारे सहलत वेते हैं आज फिर इनों ने दुबारा से चोधरी देविलाज जी की दीतियों में विश्वाश वैक्त किया है और आज फिर इंडियन नेशनल लोगदल पार्टी में नेशी नेशी शामील होकर के पार्टी को मजबूत करने का इड़ाप्षन है मैं इनका स्वागत करता हूं मैं भी नहीं बलकि पूरी पार्टी फिर सिन का आड़ी का मिननन करती है स्वागत करती है आज अकेले नहीं सैंक्डों साथी आज जो आपके बीच में बैठे हैं यह सब साथी जो है कोई कॉंग्रेस छोड़ करके कोई बीजेप्य और जिस्पार छोड़ करके आज मिर्सें चोदरी नेवलाज जी की इनिकें में विश्वास प्रेक्ट करने है उसके साथ साथ आज का जो इशुल पिछले कई दिन से अक्वारों में आप भी लिख रहे हो तो आप भी पढ़ रहे हो आप भी टीवी पे दिखा रहे हो हमने लोगडाउन के दोरां जिस देंसे इस परदेश के अंदर रूट मची थी नो बड़े गोटाले किये थे जिन वेसे दो के उपर सटाल की तरब से इंक्वारी कराई गी एक तो रजिस्ट्री का जो गोटाल जिस रजिस्ट्री के गोटाले में तीन सो से ज़्यादा लोग शामिल है और हमने का कि अगर इसकी डिस्पक्स जाच वागर सीविय जाच करे आज तो अधिकारियों पर ठीक राप पड़ा जा रहे हैं जहां अधिकारी इसमें दोशी है वहीं इसमें मुनिस्टर भी उतना इसमें दोशी है मनिस्टर ने किसी भी एक तस्हीलदार को कहीं जो पोस्टिंग हुई बिना पैसे के एक भी पोस्टिंग उसमें निकिए सारी की सारी पोस्टिंग जब करी गई आयात ओटल के अंदर एक वैक्ति को अपने दलाल के रूप में बठा करके और तस्हीलदारों को वहाँ पोस्टिंग करेंगे लेकिन उसके लिए आपको पार्टी को पैसा देना पड़ेगा और वहाँ पैसा ले करके उनकी पोस्टिंग करी गई जहां वहाँ रजिस्टी में यह बठाला हुआ पैसे का लेंड देन हुआ है वही एक चीज है अब त साइस का मामला था जो शराब का गोटाला हुआ था जब आप लोगों ने अपने रेलिवीजिन के माद्यम से सोचल मेडिया के माद्यम से अखवार से जब इस खबर को आपने च्छापा और दिखाया और जब हमने इस बात की मांग करी किसकी जांच होड़ी चाहिए तो पहले तो जांच कराने में ही सरकार ने कैसे इसकी लीपा पोति होशके उसके लिए ओम मिनिस्ट्रे ने तो SIT का गठन किया और चीफ मिनिस्ट्रे ने SIT को बदल के SIT का गठन कर दिया जहां SIT का गठन किया उसी दिन ये साबित हो गया था कि मुख्य मंत्री कहिना कहीं अपने मंत्री को बचाना चालता है मुख्य मंत्री कहिना कहीं इसकी लीपा पोति करना चालता है उसके बाद SIT की रिपोर्ट आगी उसरीपोर्ट को जहां पब्लिस्ट करना चीए था जहां उसकी रिपोर्ट के अधार के उपर कारवाई होनी चाहिए थी उन्हों ने इसको पुब्लिस्ट करने की बज़ाए उस रिपोर्ट में कौन दोशी थे उन लोगों की खलाफ कारवाई करने की बज़ाए एक विजिलंस की एक पहले उसमें एक अधिकारी से जांच बैठाई गी उस रिपोर्ट को बारिकी से अध्यन कराया लिया और फिर उसके बादे उसके ऊपर विजिलंस से जांच कराईगी और उस विजिलंस में खास करके जो त्रीकांट जादव जो आईपियस अपसर है उसको उसका हैड़ बनाया लिया उसके साथ उसके दो और आफिसंज लगाए लिया उसने जो अपनी जांच करी है मैंने अपने सुत्रों से जानकारी दी है, उस जांस के अंदर दो लोगों का पर्मुखुरूटे नाम हैं, एक तो एट्यो है, आनन्द मलिक, जिसने जितने भी आपके एक्साइज के जिनकी पोस्टिंग क्राणी थी, उस आजमी के माद्यम से पैसा लिया गया, और उस पैसे के लेन देन में, एक लड़का है, मिनु नाम का, जानते होंगे आप सारे, जानते होंगे ने जानते होंगे, सेक्टियर्ट में बैठता है, डिप्ट चीफ इनिस्टर के कमरे के सामने वाले कमरे में बैठता है, अनओफिशली ओफिस दिखा, देखर के उसको वाम बिठाया होगा है, चार-छे लोग वाम बैठते हैं, और वो सारा दिन, कैसे पैसे एंठे जाएं, कैसे कमिशन लिया जाएगा, इन दोनों लोगों ने पैसे लेकर के पोस्टिंग करवाई, और पैसे लेकर के जिनकी पोस्टिंग हुई, उन बहुत सारे अधिकारियों ने श्रीकांत जादव के सामने, ये बात जो है, माननी उन्हों ने, मानने के बाद जब श्रीकांत जादव ने उन से ये कहा, कि आप लिखित में दो, कि हमने इतना इतना पैसा दिया है, तो उनका आगे से जवाब था, कि अगर हम आपको लिख करके दे देंगे, तो ये बिनू बैनिवाल जाए, ये बदमास है, और ये अवे तुरंत मुरु जादे जाते हैं, उसके बाद स्रीकांत जादव की जो रिपोर्ट है, जो रिपोर्ट आएगी, उसमें आप देखना, जो बात में आपको बता रहा हूं, वो यू के यो लिखी होगी, उसमें साथ शुदों के अंदर लिखा हुआ है, जादव की तरफशे, कि मुझे बहु बहुत सारी इंडरस्टी से, बी चबद का कोड लिखा गया है, बी का मतलब है, कि जो बिना लाइसंस की जो दारू है, बिना पर्मिट की जो दारू है, वो दारू उन्होंने फैक्ट्रियों से निकाली और उसको बेचने का काम गया, इसकी अगर सीवे ही जात हो, और अगर होम मनिस्टर निष्वक्ष है, होम मनिस्टर कहता है कि भी मैं दोस्री को सजान दिलाऊंगा, तो फिर होम मनिस्टर को भी तुनन तेस रिपोर्स को है, जो आपको पदिश्टरना जिए, बताना जिए, और जो दोस्री लोगें हुंके खिलाब, HFF도 आया लोजिच करके उनल तो अरणी होगी सुनकर के मुख्यमंद्री की मौजूदगी के अंदर, ये जो PWT, PNR के जो ठेकेदार होते हैं, जो पांसो, साथसो, हजार क्रोड का काम लेते हैं, उनकी चीफ मिनिस्ट्र ने मिटिंग उलाई और चीफ मिनिस्ट्र ने मिटिंग उला करके उनसे पुछा क कि वही आप लोगों को काम करने में कोई दिक्टत तो नहीं है, वहाँ चीफ मिनिस्ट्र की मौजूदगी में एक खेकेदार ने खड़ी होकर की का, कि 5% पहले जेना पड़ता है, काम बाज में अलोड़ता है, 5% पहले जेते हैं, 3-4% जब फिर तुम्हारे अपसर लेते है हैं, यहां कैसे काम कर सकते हैं, पन्चाइती राजगल, अगर एक किसी गाम के लिए पैसा लेना है, तो सेक्टरेट में चले ज़ो, दलाल बैठे बिले जिस दो परसंट लेते हैं, चैये करोड ले लो, चैपांस करोड ले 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 लो, चैपित नहीं ले ले ले, एक मिनिट में पैसा लोट अता है. आज कोई डिपार्टमेंट ऐसा दूछ से दुलावा नहीं हैंका, जिस डिपार्टमेंट के अंदर दलालना हो और जिस डिपार्टमेंट में कमिशन फिक्सना हो.